चलिए अभी हम पढ़ेंगे एरर। ये जो एरर है प्रीवियस ईयर का एरर है। हम क्या करेंगे कि इसमें ये देखेंगे कि कौन सा ऑप्शन सही है, ये भी देखेंगे कि कौन सा ऑप्शन सही नहीं है, और ये ज़्यादा जानने का कोशिश करेंगे कि आखिर सही नहीं है तो क्यों नहीं है। तो इसमें हम क्या करेंगे कि आप क्या करें कि इस वीडियो को आप 10 मिनट तक देखें और उस 7 8 10 मिनट के बाद अगर लगे कि वीडियो ख़राब है तो आप क्या करें कि इसको डिसलाइक कर दें, और डिसलाइक करने के बाद क्या करें, वीडियो को स्किप करें, और स्किप करने के बाद वैसे जगह वीडियो देखें जहां आपको ज़्यादा समझ में आ रहा हो, क्योंकि यूट्यूब पर बहुत बड़ा बड़ा प्लेटफॉर्म है इंग्लिश सीखने का, हम तो अभी दूध मुहा बच्चा है। तो उम्मीद करते हैं कि सेशन ठीक लगेगा, अगर ठीक लगे तो आप हमारे साथ कंटिन्यू रहें। पहला है कंटेंटेड पीपल, और ये जो कंटेंटेड पीपल है ये हमारा सब्जेक्ट, ये हमारा क्या है, सब्जेक्ट है। और ये हम देख रहे हैं कि कंटेंटेड पीपल जो है वो पास्ट से स्टार्ट है, यानी पास्ट पार्टिसिपल के रूप में काम कर रहा है। तो कंटेंटेड पीपल मतलब संतुष्ट लोग। कौन हुआ? संतुष्ट लोग। हम जानते हैं कि पीपल जो है वो हमारा कौन सा है, प्लूरल है। पीपल कौन सा है, प्लूरल सब्जेक्ट है। जब सब्जेक्ट हमारा प्लूरल है तो हमको वर्ब भी क्या देना होता है, प्लूरल फॉर्म में देना होता है। सवाल वर्ब प्लूरल कब होता है? हम तो जानते हैं कि सब्जेक्ट प्लूरल कब होता है। मान लेते हैं पीपल है, ये प्लूरल है। अगर हम उसी चीज़ को अगर पेन लिखें तो इसका प्लूरल पेन्स कर देंगे। अगर उसी चीज़ को हम मान लेते हैं बुक लिखें तो हम इसका प्लूरल क्या कर देंगे, बुक्स कर देंगे। लेकिन सवाल है कि जब नाउन में एस लगा रहे हैं तो वो हमारा प्लूरल बन जा रहा है। लेकिन आप याद रखिएगा कि जब वर्ब में एस लगेगा तो वो हमारा सिंगुलर बन जाता है। ऐसे याद रखते हैं कि A for apple, B for ball, तो उसी तरह से एस फॉर सिंगुलर। लेकिन किस में एस फॉर सिंगुलर? जब वर्ब का बात करें तब एस फॉर सिंगुलर, जब वर्ब का बात करें तब एस फॉर सिंगुलर। तो इसमें से हम क्या करेंगे कि जब वर्ब का बात करें तब तो एस फॉर सिंगुलर होता है। कहने का मतलब वो हर वर्ब जिसमें एस लगा हुआ वो हमारा सिंगुलर है। सवाल ये हमारा वर्ब है, is linking verb है, क्या हमारा सिंगुलर है? तो आपको ये देखना है कि लास्ट में जिसमें जिसमें एस है वो हमारा सिंगुलर है। जैसे यहाँ पे एस है तो ये हमारा क्या हुआ, सिंगुलर। मान लेते हैं वाज है, ये हमारा क्या हुआ, सिंगुलर। अच्छा वर, क्या ये सिंगुलर है? नहीं है। क्यों? क्योंकि इसके अंत में एस नहीं है। मान लेते हैं लिखे हैव, क्या ये हमारा सिंगुलर? नहीं है। हैज सिंगुलर, हाँ सिंगुलर है। तो जिसके जिसके अंत में एस है वो हमारा क्या होगा, सिंगुलर होगा। अब सवाल कि ये तो आप खाली लिंकिंग वर्ब ले लिए, आप कोई और वर्ब लेके देखिए, मेन वर्ब, ठीक है। रन मतलब क्या होता है, दौड़ना, इसमें ऐसा है नहीं है, तो ये हमारा प्लूरल है। लेकिन अगर वही चीज़ को हम लिखें रन्स, तो एस लगा हुआ ना, तो ये हमारा क्या हुआ, सिंगुलर हुआ। तो अभी तक हम खाली सब्जेक्ट सीखे और वर्ब सीखे। तो पीपुल है हमारा जो है वो प्लूरल सब्जेक्ट है। कैसा है, प्लूरल। मतलब नाउन में जब हम एस लगा दे रहे हैं तो वो हमारा बन जा रहा है क्या, प्लूरल। लेकिन जब वर्ब में हम एस लगा दे रहे हैं तो ये क्या बन जा रहा है, सिंगुलर। जब नाउन में एस लगा रहे हैं तो बन रहा है प्लूरल, जब वर्ब में एस लगा रहे हैं तो बन जा रहा है सिंगुलर। साला एक ही चीज़ यहीं फंसा देता है कि रे बेटा जब नाउन में एस लगा रहे हैं तो ये प्लूरल बन रहा है, और जब वर्ब में एस लगा रहे हैं तो ये सिंगुलर बन रहा है। सवाल है कि साला ये जो नाउन है ये तो साला एक बटा वर्ब है यार। Noun inversely proportional upon by verb, noun जो वर्ब का उल्टा है, क्योंकि नाउन में एस लगाने के बाद वो प्लूरल हो रहा है, वर्ब में एस लगाने के बाद वो तो सिंगुलर हो रहा है। तो इस तरह से याद रख सकते हैं, ये ट्रिक है याद करने का और कुछ नहीं, ठीक। तो अब देखेंगे कि ये पीपुल हमारा हो गया प्लूरल, तो मेरा आगे जो वर्ब आएगा वो हमारा प्लूरल होना चाहिए। ये जो सेल्डम है, ये सेल्डम जो है वो हमारा एडवर्ब है। सेल्डम क्या है हमारा, एडवर्ब है। और जब सेल्डम एडवर्ब है तो इसका मतलब है कि एडवर्ब है। अब एडवर्ब किसको क्वालिफाई करता है, वर्ब को। जैसे हम लोग जानते हैं ना कि पहले नाउन होता है, नाउन को क्वालिफाई करने के लिए आता है एडजेक्टिव, और इस एडजेक्टिव को क्वालिफाई करने के लिए आता है एडवर्ब। कौन आता है, एडवर्ब। तो सवाल समझ में नहीं आ रहा कि पहले होता है नाउन, फिर होता है एडजेक्टिव और फिर होता है एडवर्ब। नाउन को क्वालिफाई कौन करता है, एडजेक्टिव। एडजेक्टिव को क्वालिफाई कौन करता है, वर्ब। अब समझ में नहीं आ रहा है कि ठीक है नाउन को क्वालिफाई एडजेक्टिव कर रहा है, एडजेक्टिव को क्वालिफाई एडवर्ब कर रहा है, लेकिन आप याद रखें कि एडवर्ब इतना मस्त आदमी है ये एडवर्ब कि ये ना, ये एडवर्ब एडवर्ब को भी अपने आप को भी क्वालिफाई कर लेता है। जैसे एडवर्ब एडवर्ब को भी क्वालिफाई कर लेता है। कैसे देखते हैं, जैसे हम लिखते हैं ना वेरी वेरी गुड, तो ये गुड क्या है हमारा, ये गुड है हमारा एडजेक्टिव। ये वर्ब क्या है, ये वेरी क्या है, एडवर्ब। ये वेरी क्या है, एडवर्ब। अब देखिए कि ये एडवर्ब इस एडवर्ब को क्वालिफाई कर रहा है कि नहीं। यहाँ तो एडजेक्टिव को क्वालिफाई एडवर्ब कर रहा है, तो यहाँ तो एडजेक्टिव है गुड और उसको क्वालिफाई कौन कर रहा है, एडवर्ब कर रहा है, लेकिन एडवर्ब को भी क्वालिफाई कौन कर रहा है, एडवर्ब। तो एडवर्ब एडवर्ब को क्वालिफाई करता है, इसीलिए आज हम वेरी वेरी गुड लिख पाते हैं, नहीं तो हम नहीं लिख पाते। ठीक है, तो ये चीज़ हो गया। तो इसका मतलब है कि ये जो सेल्डम है वो हमारा क्या था, वो हमारा था एडवर्ब। सेल्डम क्या है, एडवर्ब। और एडवर्ब क्या करता है ना कि ये वर्ब, एडवर्ब जो है वो वर्ब का विशेषता बताता है। किसका विशेषता बताता है, वर्ब का विशेषता, वो वर्ब को भी क्वालिफाई करता है। लेकिन अगर आगे देखें कि कंटेंटेड पीपल में कोई गलती नहीं है कि संतुष्ट लोग हैं, पीपल यहाँ प्लूरल आगे वर्ब हमको चाहिए प्लूरल फॉर्म में, और वर्ब प्लूरल तभी होगा जब उसमें एस नहीं होगा, क्योंकि एस लगने के बाद तो सिंगुलर होता है। और सेल्डम जो है वो हमारा नेगेटिव वर्ड है, सेल्डम कौन सा वर्ड है? नेगेटिव वर्ड है। और सेल्डम नेगेटिव वर्ड है तो इसका मतलब ये हुआ कि नेगेटिव वर्ड में कभी भी नॉट का प्रयोग नहीं करते, यानी जिस में नेगेटिव सेल्डम हो उसमें नॉट का प्रयोग तो होगा नहीं, क्योंकि सेल्डम तो नेगेटिव सेंटेंस है। अब यह पीपल सेल्डम, हम समझे कि साला मेरे पास सब्जेक्ट है, साला मेरे पास ये एडवर्ब है, फिर साला ये कंप्लेंट अगर देखें तो कंप्लेंट हमारा नाउन है। कंप्लेंट क्या है? नाउन है। अब यही नहीं समझ में आ रहा कि साला सब्जेक्ट है, एडवर्ब है, नाउन है, दो को अगर एक तरह से देखें पीपल भी नाउन है, तो दो चीज़ कैसे हुआ? कोई भी चीज़ अगर हम एक एग्जांपल के तौर पर समझें कि अगर हम वर्ब ना दें तो कैसे कोई सेंटेंस बन सकता है। हम बोले आई राइस, ये तो गलत हो गया, मैं भात हूँ, मैं भात, क्या मीनिंग है इसका? जब तक हम उसको वर्ब नहीं देंगे, वर्ब तो देना पड़ेगा। अगर बोले आई ईट या फिर आई एट राइस, मैंने चावल खाया, तब तो सही है। तो यहाँ देखिए सब्जेक्ट है, नाउन है ना, वर्ब नहीं है, तो कंप्लेंट जो है वो हमारा नाउन है। सवाल यहाँ तो वर्ब करना पड़ेगा। और ये जो एडवर्ब है वो किसको, किसकी विशेषता बताता है? एडवर्ब वर्ब का भी बताता है, एडवर्ब को भी बता देता है, एडजेक्टिव का भी बताता है। तो एडवर्ब जो है वर्ब का विशेषता बताता है, तो यहाँ तो वर्ब होना चाहिए, लेकिन कंप्लेंट हमारा क्या है? नाउन है। तो सवाल कंप्लेंट का वर्ब क्या होता है? तो आप क्या करें कि इसमें से टी को हटा दें, तो ये जो कंप्लेन होता है वो हमारा हो जाता है क्या? ये है हमारा वर्ब कंप्लेन। तो इसमें टी केवल काट देंगे तो ये होगा हमारा क्या? वर्ब। तो अब समझ में आ जाएगा कि सब कुछ क्या है, सही है। ठीक, तो अब समझ में आ गया कि कंप्लेंट में टी यहाँ पर नहीं होगा, ये काट देते हैं टी। ठीक, तो ये होगा कंप्लेंट। अब यहाँ पे गलती था तो ये, अब सवाल आगे क्यों नहीं गलती है? अगेंस्ट देयर फेट, अगेंस्ट ठीक है क्योंकि अपने भाग्य की बात किया है तो इसमें कोई गलती नहीं है। अब देयर फेट है, सवाल जो देयर है वो क्या बोलते हैं उसको, प्लूरल है। अगर इट होता ना तो ये सिंगुलर है, तो इसका पॉजिटिव प्रोनाउन हम देते इट्स, लेकिन यहाँ जो पीपुल है वो हमारा प्लूरल है, और जब पीपुल प्लूरल है तो उसी के लिए प्लूरल देयर आया है, क्योंकि दे के ही तो देयर बनता है और दे है मतलब प्लूरल है, तो यहाँ पर देयर किसके लिए आया है? तो प्लूरल के लिए आया है। ठीक, देयर फेट उनके भाग्य। तो संतुष्ट लोग कभी भी कंप्लेन नहीं करते अपने भाग्य के खिलाफ। ठीक है, तो इसका ये मीनिंग था। तो ये उम्मीद करते हैं कि पहला जो था वो आपको समझ में आ गया होगा। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा बी नंबर। इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? बी नंबर हो जाएगा आंसर। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट, एट वन टाइम। अब एट वन टाइम जो है हमारा खाली काउंट कराया है सब्जेक्ट को कि एक समय पे, एक समय की बात है, या तो एक समय की बात है या फिर एक समय में, एट वन टाइम। तो यहाँ तो कोई गलती है नहीं, क्योंकि गलती हम तब ढूंढते जब उसमें सब्जेक्ट होता, कोई टेंस का खेल होता, सिंगुलर सब्जेक्ट सिंगुलर वर्ब का होता। यहाँ तो कुछ है नहीं, सब्जेक्ट के तौर पर गिनाया गया है एट वन टाइम, एक समय में।
अब यहाँ पर लिखा है birds and animals, birds and animals. अब थोड़ा सा अगर हम यहाँ पर देखें कि बर्ड्स एंड एनिमल्स लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या है कि बर्ड्स एंड एनिमल्स है, और ये जो एंड है बड़ा मस्त चीज़ है। एंड क्या करता है ना कि एक तराजू के जैसा काम करता है। एंड के पहले अगर कोई भी चीज़ प्लूरल फॉर्म में है तो एंड के बाद भी प्लूरल फॉर्म में होगा। अगर एंड के पहले सिंगुलर फॉर्म में है तो एंड के बाद सिंगुलर होगा। अगर एंड के पहले सुपरलेटिव है तो एंड के बाद सुपरलेटिव होगा। अगर एंड के पहले कॉम्परेटिव डिग्री है तो इधर कॉम्परेटिव होगा। अगर एंड के पहले इधर नेगेटिव वर्क है तो इधर नेगेटिव। कुल मिलाकर हम ये कहना चाह रहे हैं कि एंड के आगे हो या पीछे, दोनों को दोनों करके रखेगा यह बराबर। ये किसी को आज़ाद नहीं करेगा, है ना, किसी को दुश्मनी नहीं निकालेगा, बोलेगा सब साला बराबर है, कोई टाइटू करना नहीं तो उठक पटक देंगे। तो अगर हम यहाँ देखें एंड, तो एंड के पहले लिखा हुआ है बर्ड्स यानी प्लूरल है, और एंड के बाद भी अगर देखें तो एनिमल्स, ये भी प्लूरल है। सवाल यहाँ होता है कि साला जब ये प्लूरल ये प्लूरल, तो इसका मतलब पहला तो सही था ही, पहला क्या था हमारा सही था, तो इसका मतलब है कि दूसरा भी हमारा क्या है सही है, क्योंकि अभी तो देख लिए। अब आगे देख लिए हैं लिव्ड, तो at one time birds and animals lived रहते थे, यानी सेंटेंस कहाँ चला गया पास्ट में, और ये जो लिव्ड है वो हमारा क्या है वर्ब। हम बोले वर्ब की विशेषता बतलाने के लिए कोई आना चाहिए, एडवर्ब आना चाहिए, चाहे एडवर्ब आगे हो या पीछे हो। तो वर्ब की विशेषता बताने के लिए हमको एडवर्ब चाहिए। आप याद रखें कि 90% एल वाई एंडिंग वर्ड जो होता है वो हमारा क्या होता है, एडवर्ब होता है। तो एट वन टाइम एक समय में पंछी और जानवर एक साथ रहा करते थे, ये वर्ब है, यहाँ तक तो कोई दिक्कत का नहीं है। अब यहाँ वर्ब है, आगे हमको एडवर्ब चाहिए, और एडवर्ब अगर देखेंगे तो एल वाई एंडिंग वर्ड हमको एडवर्ब होता है, तभी वो वर्ब को क्वालिफाई करता है। लेकिन यहाँ जो देखेंगे पीसफुल टुगेदर, ये जो पीसफुल है हमारा एडजेक्टिव हो गया, और एडजेक्टिव है ये हमारा वर्ब है, तो वर्ब को क्वालिफाई करने के लिए तो एडवर्ब आना चाहिए, लेकिन ये तो एडजेक्टिव हो गया पीसफुल। तो हम इसको क्या करेंगे, इस पीसफुल वर्ड को हम बना देंगे एडवर्ब। सवाल एडवर्ब कैसे बनाए, तो हम तो बोले कि 90% जो एल वाई एंडिंग वर्ड है वो हमारा क्या होता है, एडवर्ब होता है। तो इस पीसफुल को क्या करेंगे, पीसफुली करेंगे, लास्ट में इसमें हम एल वाई जोड़ देंगे, और टुगेदर का मतलब होता है साथ साथ। तो एक समय में पंछी और जानवर, एक समय का बात है कि पंछी और जानवर जो है वो शांत रहा करते थे साथ में। तो ये वर्ब है, वर्ब को क्वालिफाई एडवर्ब करेगा, और एडवर्ब लगाने के लिए एल वाई लगाना पड़ेगा। ठीक है, उम्मीद करते हैं सेकंड भी ठीक लगा होगा। आगे बढ़ते हैं, तीसरा नंबर, You must reach the airport. अब यहाँ पे यू, यू हमारा क्या है, प्लूरल। खैर प्लूरल है तो आगे हमको देखना है कि क्या है, मस्ट, और मस्ट हमारा क्या है, मॉडल। मस्ट क्या है, मॉडल, और मॉडल के बाद आता है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। मॉडल के बाद क्या आता है, फर्स्ट फॉर्म। लेकिन अगर यही मॉडल के बाद अगर बी होता ना तो वो सेंटेंस पैसिव में चला जाता, लेकिन उसके बाद आगे वर्ब थ्री होना चाहिए, तो ये सेंटेंस चल जाता है पैसिव में। और ये कहता है कि आप एक्टिव वॉइस में ना चलीजिए, ये कहता है पैसिव वॉइस में उछल लीजिए, ठीक है। तो मॉडल के बाद वर्ब का पहला फॉर्म चाहिए, तो यहाँ मस्ट जो है मॉडल है और मॉडल के बाद रिच जो है वर्ब का पहला फॉर्म है। इसका मतलब पहला वाला जो है वो पूरा का पूरा सही है, यू मस्ट रिच। आगे अब यहाँ लिखा हुआ है द एयरपोर्ट, द एयरपोर्ट. अब द जो है वो हमारा डिटर्मिनर है। सवाल केवल द डिटर्मिनर नहीं, ए भी हमारा डिटर्मिनर है, एन भी हमारा डिटर्मिनर है और द भी हमारा डिटर्मिनर है। अगर उसके बाद एक वर्ड होता ना तो वो हमारा नाउन होता है। सवाल अगर दो वर्ड रहा तब क्या करेंगे सर, तो पहला वाला नाउन कर दीजिए, दूसरा वाला एडजेक्टिव कर दीजिए। सवाल अगर तीन वर्ड रहा तब क्या करेंगे सर, तो अगर तीन वर्ड रहा तो ये हो जाएगा नाउन, ये हो जाएगा एडजेक्टिव और ये हो जाएगा हमारा एडवर्ब। सवाल जब चार वर्ड रहे तब क्या था, चौथा वाला को हम भीतरे भेज देंगे, है ना, इतना भयानक जहन्नुम में धकेल देंगे कि दोबारा उठ करके नहीं आएगा। मतलब अगर एक वर्ड है तो हमारा नाउन, अगर दो वर्ड है तो एडजेक्टिव और नाउन, अगर तीन वर्ड है तो एडवर्ब, एडजेक्टिव और नाउन। तो अगर हम देखें तो ये तीनों डिटर्मिनर है, और जब डिटर्मिनर है तो इसके बाद एक वर्ड है, एक वर्ड है एयरपोर्ट, और एयरपोर्ट हमारा क्या हो जाएगा, नाउन, क्योंकि पहला वाला क्वालिफाई कर रहा है, एक ही वर्ड है। तो यू मस्ट रीच, तुम्हें जरूर पहुंचना होगा, और मस्ट लग गया इसका मतलब है कि वो बाध्यता वाला काम है, करना ही करना है। You must reach the airport, तुम्हें एयरपोर्ट पहुंचना होगा ऑन टाइम, समय पर। अगर इन टाइम होता तो कोई दिक्कत नहीं है, है ना, समय से या समय पर कोई दिक्कत नहीं है। तो इसका मतलब पहला तो हमारा सही था, अब दूसरा भी क्या हो गया कि द एयरपोर्ट, द के साथ ये नाउन लगा हुआ है, इसका मतलब ये सही है, ऑन टाइम समय पर, ये दूसरा भी सही हो गया। सवाल आगे कि you must reach the airport on time, तुम्हें एकदम जरूर पहुंचना होगा समय पर, नहीं तो क्या करोगे तुम अपना फ्लाइट को क्या कर दोगे, मिस कर दोगे। अब यहाँ लिखा है आइदर, या तो you will miss your flight, या तो तुम क्या कर दोगे, मिस कर दोगे। अब यू तो ठीक है, कोई बात नहीं, यू हमारा बता रहा है तुमको कि और विल है हमारा मॉडल, और हम अभी बताएं कि मॉडल के बाद वर्ब का पहला फॉर्म होता है। तो मॉडल के बाद वर्ब का पहला फॉर्म, तो विल हमारा मॉडल है, तो मिस भी तो वर्ब का पहला फॉर्म है, तो मॉडल के बाद वर्ब का पहला फॉर्म है, तो विल मिस ये सही हो गया। योर फ्लाइट, अब योर फ्लाइट में यहाँ थोड़ा सा गलती देखें कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि तुम्हें पहुँच जाना चाहिए एयरपोर्ट समय पर, वरना या तो तुम क्या करोगे, फ्लाइट को मिस कर दोगे। अब आइदर का अगर केस देखें तो आइदर कहता है या तो ये या तो वो, और आइदर अपने साथ क्या लेता है, वार और लेता है। लेकिन यहाँ अगर देखें तो बोल रहा है कि तुम्हें जरूर पहुँचना पड़ेगा समय पर, नहीं तो तुम फ्लाइट को मिस कर दोगे, नहीं तो या तो फिर वरना तुम फ्लाइट मिस कर दोगे। और यहाँ जो आइदर है वो ना तो वरना का साइन दे, मतलब हिंदी बता रहा है, और ना ही नहीं तो का। तो यहाँ क्या करें, तो आइदर की जगह या तो आप और कर दें, या तो आप एल्स कर दें, और या फिर आप क्या कर दें, अदरवाइज, क्या कर दें, अदरवाइज कर दें, O T H E R लिखा हुआ है। तो you must the you must reach, तुम्हें जरूर पहुंचना होगा, द एयरपोर्ट ऑन टाइम, समय पर, और you will miss your train, और मतलब होता है वरना, वरना तुम अपने ट्रेन को क्या कर दोगे, मिस कर दोगे, else you will miss your flight, या फिर फ्लाइट को मिस कर दोगे। ठीक, तो यहाँ समझ में आ गया कि और होगा, या तो एल्स होगा या तो अदरवाइज होगा। अब यहाँ देख लिए कि विल के साथ मिस है, सही है। ठीक, अब आगे मिस तक सही हो गया, सवाल योर फ्लाइट सही है कि नहीं, गलत तो आप बता दिए कि इधर की जगह या तो और होगा या तो एल्स होगा। अब सवाल यहाँ है कि योर फ्लाइट सही है, तो योर जो है वो हमारा पॉजिटिव एडजेक्टिव है, योर क्या है हमारा पॉजिटिव एडजेक्टिव है। एक होता है पॉजिटिव एडजेक्टिव और एक होता है पॉजिटिव प्रोनाउन। तो योर जो है वो हमारा है पॉजिटिव एडजेक्टिव, तो सवाल इसका पॉजिटिव प्रोनाउन क्या होगा, तो इसका पॉजिटिव प्रोनाउन होगा योर्स। अच्छा, हिज जो है वो पॉजिटिव एडजेक्टिव और हिज जो है वो पॉजिटिव प्रोनाउन। सर अब सवाल है कि हम फंस गए, योर है तो ऐसा लगा था हम पॉजिटिव प्रोनाउन इसको समझ लें, लेकिन हिज में तो कोई चेंजिंग नहीं, कैसे जाने। तो आप ऐसा याद रखें कि पॉजिटिव एडजेक्टिव के बाद नाउन का प्रयोग हमेशा होता ही होता है, लेकिन पॉजिटिव प्रोनाउन के बाद नाउन का प्रयोग नहीं होता है। पॉजिटिव एडजेक्टिव में नाउन का प्रयोग होगा लेकिन प्रोनाउन में नाउन का प्रयोग नहीं होगा। तो अगर हम यहाँ पर देखें योर फ्लाइट है और योर जो है वो हमारा क्या है, पॉजिटिव एडजेक्टिव है, और उसके बाद फ्लाइट जो है हमारा नाउन है, तो पॉजिटिव एडजेक्टिव के बाद नाउन का प्रयोग है, तो इसका मतलब योर फ्लाइट नाउन है फ्लाइट, तो इसका मतलब ये भी क्या है हमारा सही हो गया, योर फ्लाइट भी हमारा क्या हो गया, सही हो गया। तो गलती हमारा कहाँ था, आइदर की जगह क्या हो जाएगा, और हो जाएगा, या तो एल्स हो जाएगा, या फिर क्या हो जाएगा, अदरवाइज, अदरवाइज। ठीक, उम्मीद करते हैं ये भी समझ में आया होगा। Next, if you study hard, अगर तुम कड़ी मेहनत करोगे, you surely got selected for the scholarship, तो तुम क्या हो जाएगे, श्योर है कि तुम स्कॉलरशिप के लिए सेलेक्ट हो। जब भी सेंटेंस इफ से स्टार्ट होता है ना, तो समझ जाना कि वो कंडीशनल का खेल है। कंडीशनल का खेल है कहने का मतलब कि अगर सेंटेंस इफ लगा हुआ है तो आगे वर्ब एक होगा या तो वर्ब का पांचवा फॉर्म होगा। तो समझ जाना है कि आगे जो होगा वो शैल विल लगेगा, आगे क्या होगा, या तो शैल लगेगा या तो विल लगेगा। लेकिन अगर यही चीज़, अच्छा सॉरी यहाँ इफ होगा, अगर यही चीज़ इफ के साथ अगर वर्ब का दूसरा फॉर्म है तो समझ जाना है आगे वुड होगा।
क्या होगा? वुड होगा। ये एकदम एसएससी का फेवरेट रूल है, पता नहीं कौन छुछुंदर घुसल मुंह में, ये सवाल एकदम पूछता ही पूछता है वो। अगर यही वर्ब टू के जगह अगर मान लेते हैं यहाँ हैड हो, इफ के साथ अगर हैड हो तो आगे क्या लगेगा? आगे लगेगा वुड हैव या कुड हैव, वुड हैव या तो कुड हैव। कुड हैव यहाँ लिख लीजिए, जगह नहीं है मेरे पास, है ना। अगर इफ हम आप लिखिएगा कि इफ प्लस वर्ब वन या वर्ब फाइव रहे तो आगे शैल विल होगा, अगर इफ प्लस वर्ब टू रहे तो आगे वुड होगा। सिंपल है कि प्रेजेंट से पास्ट आए तो ये प्रेजेंट से पास्ट आएगा। अगर एच लगा हैड लगा तो आगे वुड हैव या कुड हैव लगेगा, ठीक है। तो ये हमारा सेंटेंस होता है। अब यहाँ पे लिखा हुआ है इफ यू स्टडी हार्ड, तो इफ के साथ हम देखेंगे ये वर्ब का पहला फॉर्म है, ठीक। तो इसका मतलब ये कंडीशनल हो गया, और कंडीशनल हो गया तो आगे हम क्या बोले थे कि शैल विल होना चाहिए फिर सेंटेंस में, तो आगे शैल विल नहीं है। तो इफ यू स्टडी हार्ड, अगर तुम कड़ी मेहनत करोगे तो यू श्योरली गॉट सेलेक्टेड, तो यहाँ होना चाहिए क्या, शैल विल आना चाहिए। तो यू के साथ क्या आएगा, विल, तो विल हो जाएगा, क्या हो जाएगा, विल। अब यहाँ पर हो जाएगा हमारा विल, और जब ये विल हो जाएगा तो इसका मतलब क्या है कि मॉडल है विल। और अभी हम बताएं कि सर आप तो बताएं कि मॉडल के बाद तो वर्ब का पहला फॉर्म आता है, लेकिन यहाँ विल तो श्योरली दे दी, लेकिन गॉट तो वर्ब टू है, तो अब इस गॉट को भी सुधारना पड़ेगा और इसको करना पड़ेगा get. If you study hard, अगर आप कड़ी मेहनत करते हैं तो you will surely get select. क्या करना पड़ेगा, you will surely get selected, got selected नहीं करना पड़ेगा फिर, क्योंकि मॉडल के बाद वर्ब का पहला फॉर्म आता है। तो मॉडल के बाद वर्ब का पहला फॉर्म देंगे तो यू विल क्या होगा, surely get, you will surely get हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो you will surely get selected ऐसा हो जाएगा, क्योंकि मॉडल के बाद वर्ब का पहला फॉर्म आता है ना। अगर हम विल लगाते हैं तो क्या सही हो जाएगा, नहीं, फिल इन द ब्लैंक्स में फिर हम फंस जाएंगे। तो गॉट को क्या करना पड़ेगा, गेट करना पड़ेगा, ये गेट लिखा हुआ है जी ई टी, ठीक, ऐसा। अब यहाँ लिखना फॉर द स्कॉलर, द हमारा क्या है, डिटर्मिनर, और डिटर्मिनर के बाद ए एन द है, वो डिटर्मिनर के बाद एक वर्ड है तो हमारा क्या है, नाउन है, तो इसका मतलब ये भी क्या है, सही है। तो गलती कहाँ था हमारा बी नंबर में कि यहाँ होगा यू विल करना, और विल के लिए विल मॉडल है तो यहाँ करना होगा वर्ब का पहला फॉर्म, गॉट को करना पड़ेगा गेट, ठीक। उम्मीद करते हैं ठीक लग रहा होगा। बढ़ते next. He said that, he said that, वह कहा कि, क्या कहा, ही सेड दैट, वह कहा कि। अब यहाँ लिखा हुआ है सेड, और सेड है हमारा पास्ट, तो ये भूल जाना है कि सब्जेक्ट सिंगुलर है या प्लूरल है, क्योंकि जब भी सेंटेंस पास्ट से स्टार्ट हो ना तो वहाँ ये सब भुला जाना है, पास्ट वाला में उतना नहीं देखना है ये सब चीज़। तो ही सेड दैट, वो कहा कि ही हैड फॉरगॉट। आप क्या करें, थोड़ा सा एक चीज़ याद रखें कि एच के साथ हमेशा वर्ब का तीसरा फॉर्म आता है। एच के साथ क्या आता है, हमेशा वर्ब का तीसरा फॉर्म। सवाल एच में कौन कौन है, एच में हैव है, एच में हैज़ है और एच में हैड है, ये तीनों के साथ वर्ब का तीसरा फॉर्म आता है। अगर ये लिंकिंग वर्ब का काम कर रहा है तब, अगर मेन वर्ब का काम करेगा तब नहीं, ठीक। तो यहाँ लिंकिंग वर्ब का ही काम कर रहा है क्योंकि मेन वर्ब यहाँ फॉरगोट है। मेन वर्ब कौन है? फॉरगोट। हम बोले एच वाले के साथ हमेशा वर्ब का तीसरा फॉर्म होता है, तो यहाँ देखिए ही हैड तो लिखा हुआ है, तो फॉरगोट जो है वो वर्ब का दूसरा फॉर्म है, यहाँ तो वर्ब का तीसरा हम बता रहे हैं, और जब वर्ब का तीसरा बता रहे हैं तो इसका मतलब यहाँ फॉरगोट को तो फॉरगॉटन करना होगा, तो यहाँ फॉरगॉटन करना होगा, तो F O R G O T यानी डबल टी ई एन होता है लास्ट में, G O double T E N, double T E N, G O F O R ऐसा, ठीक। तो यहाँ पे गलती था तो समझ में आ गया कि हैड फॉरगॉटन होगा। अब सवाल आगे क्यों नहीं गलती आप ये बताइए, कोई बात नहीं, आगे क्यों नहीं गलती देख लेते हैं। अब यहाँ टू, टू है हमारा इन्फिनेटिव लेता है टू अपने साथ, इन टू इन्फिनेटिव लेता है कहने का मतलब वर्ब का पहला फॉर्म लेता है, और जब वर्ब का पहला फॉर्म लेता है तो टू लॉक लिखा हुआ है, ये सही हो गया सर। आगे द डिटर्मिनर है, डोर हमारा क्या हो गया, नाउन हो गया सर, यहाँ तक सही है, कोई दिक्कत नहीं है। बिफोर, बिफोर लिविंग लिखा हुआ है, यानी ही सेड that वो कहा कि he had forgotten to lock the door, मतलब वो दरवाज़ा लगाना भूल गया होगा बिफोर लिविंग, अपना छोड़ने से पहले। बिफोर जो है वो हमारा प्रीपोजिशन है, हम जानते हैं कि प्रीपोजिशन के बाद अगर वर्ब आता है तो वर्ब का चौथा फॉर्म आता है हमेशा, और बिफोर हमारा प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन के बाद अगर आया है तो वो वर्ब का चौथा फॉर्म होगा, यहाँ लिविंग चौथा फॉर्म है, मतलब ये भी क्या है, सही है। तो मेरा गलती कहाँ था, तो ये वाला गलती था क्या कि हैड फॉरगॉटन होगा, ठीक। Next, it turned out to be the noisy park, it turned out to be noisy park party anybody had ever attended. अब यहाँ अगर हम थोड़ा सा देखें तो it turn out to be, it turned out to be ये बदल गया है, it turn out to be ये बदला है। अब थोड़ा सा अगर हम देखें तो यहाँ लिखा है it turn out to be. अब यहाँ it turn out to be जैसे टर्न से हमको पता चल रहा है कि ये जो सेंटेंस है पास्ट का है, किसके लिए, पास्ट का है। अब ये इट जो है किसके लिए है, पार्टी के लिए है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। It turn out to be, turn out हो गया है, ये बदल गया, क्या है थोड़ा सा देख लेते हैं। द नॉइजी पार्क पार्टी, यहाँ तो कोई दिक्कत है ही नहीं। द नॉइजी पार्क पार्टी, अब ये द है नॉइजी लिखा हुआ है, तो द नॉइजी है, हम जानते हैं कि द के बाद जो है वो सुपरलेटिव डिग्री आता है, पॉजिटिव नहीं आता है, और यहाँ सुपरलेटिव डिग्री आता है, पॉजिटिव तो आता नहीं है, लेकिन ये जो नॉइजी है वो तो हमारा पॉजिटिव है। हमको करना क्या है, द प्लस सुपरलेटिव डिग्री होता है, तो द नॉइजिस्ट होना चाहिए। क्यों द नॉइजिस्ट होना चाहिए, ज़बरदस्ती होना चाहिए? नहीं होना चाहिए ज़बरदस्ती। The noisy park party anybody had ever attended, मतलब बोल रहा है कि जितना भी हम अटेंड किए ना उससे सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा हो हल्ला वाला पार्टी यही है। तो इसका मतलब जो पार्टी में हम गए वही पार्टी के बारे में बात कर रहे हैं, और वही पार्टी के बारे में बात कर रहे हैं, इसका मतलब उसको हम स्पेसिफिक बना दिए, और जब स्पेसिफिक बनाते हैं तो फिर उसके पहले तो दा लगता है।
तो इसको करना पड़ेगा द नॉइजेस्ट। क्या करना पड़ेगा? The noisiest. तो आप इसको क्या कर दें, द नॉइजेस्ट कर लें, ठीक है। तो it turn out to be the noisiest park party. Park party है, पार्क में हो रहा है। एनीबडी हैड एवर अटेंडेड, अब यहाँ एनीबडी हैड एवर अटेंडेड, कोई भी जो पार्टी अपना वो अटेंड किया है। हम बोले एच के साथ वर्ब का तीसरा फॉर्म होता है, तो एच है हैड और उसके साथ अटेंडेड दिया हुआ वर्ब का तीसरा फॉर्म, मतलब ये सही था, गलत कहाँ था, तो ये नॉइजी का जवाब नॉइजेस्ट होगा। Next, the story is quite interesting. ये जो स्टोरी है वो पूरा का पूरा क्या है, इंटरेस्टिंग है। क्या है? पूरा इंटरेस्टिंग है। अब दिस स्टोरी, एक दो दिस होता है, एक दिस होता है सिंगुलर के लिए और एक दिस होता है प्लूरल के लिए। एक दीज पढ़ते हैं इसको, इस दिस के बाद आगे आने वाला जो होता है वो हमारा सिंगुलर होता है, लेकिन इस दिस के बाद आगे आने वाला जो भी चीज़ होता है वो प्लूरल होता है। तो यहाँ स्टोरी है, एक ही स्टोरी है, स्टोरीज नहीं है। तो दिस हमारा है तो आगे सिंगुलर होना चाहिए स्टोरी, तो आगे सिंगुलर है, कोई दिक्कत नहीं है। और जब ये स्टोरी सिंगुलर है तो इज एज पर क्या होता है सिंगुलर वर्ब में, तो ये जो इज है वो हमारा क्या हो गया, सिंगुलर हो गया। This story is quite interesting, मतलब ये क्या है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, ठीक। तो उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा कि दिस के बाद वर्ब का स्टोरी सिंगुलर आता है और स्टोरी सिंगुलर है इसलिए वर्ब भी सिंगुलर लगा है। तो this story is quite interesting, ये थोड़ा इंटरेस्टिंग है। बट अब बट क्या करता है ना, बट बट जो है वो बहुत अच्छा है, बट एक तरफ नेगेटिव और एक तरफ पॉजिटिव, अगर इधर पॉजिटिव तो इधर नेगेटिव, अगर इधर नेगेटिव तो इधर पॉजिटिव, ऐसा करके वो जुड़ता है, ठीक। तो this story is quite interesting, ये स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग है, but I have read much interesting stories than this, लेकिन बोल रहा है कि इससे ज़्यादा हम पढ़ें। अब सवाल कि बट जो है एक तरफ पॉजिटिव एक तरफ नेगेटिव जुड़ता है, तो यहाँ तो नॉट तो है नहीं, लेकिन अगर सेंटेंस को पढ़ें तो लिखा है this story is quite interesting, ये स्टोरी पूरा का पूरा इंटरेस्टिंग है, बट लेकिन I have read much interesting stories than this, बोल रहा है कि इंटरेस्टिंग तो है लेकिन इससे ज़्यादा इंटरेस्टिंग तो हम पढ़ चुके हैं, तो इसका मतलब नेगेटिव तो आ गया कि भले ही इंटरेस्टिंग है लेकिन इससे ज़्यादा हम अच्छा देखें हैं, ठीक है। तो पहला वाला तो सही हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा में देखें बट I have read, अब यहाँ एच है और एच के साथ रीड लिखा हुआ, रीड रेड रीड, ये तो वर्ब का तीसरा फॉर्म वही होता है जो वन होता है, सही है यार। मच इंटरेस्टिंग, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग स्टोरी है, देन दिस, किससे, इससे ये ज़्यादा इंटरेस्टिंग वो पढ़ चुका है देन दिस. अब देन हमारा क्या है, कॉम्परेटिव डिग्री, और कभी भी कॉम्परेटिव डिग्री की तुलना करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, मच का ना प्रयोग ना करके हम लोग क्या करते हैं, मोर का प्रयोग करते हैं, तब तो बोलते हैं मोर देन। क्या बोलते हैं, कंपैरेटिव डिग्री का बोलते हैं ना, मोर देन का, पर कंपैरेटिव का हमेशा कंपैरेटिव डिग्री का तुलना करते हैं, जब हमको तुलना करना हो तो कंपैरेटिव डिग्री लगाते हैं। तो यहाँ मच तो नहीं होगा फिर, क्योंकि हमको कंपैरेटिव लगाना है। किसे जान के कंपैरेटिव लगाना है, क्योंकि यहाँ देन लगा और देन कंपैरेटिव डिग्री में लगाते हैं।
तो सी इज, एग्जाम्पल में बोलते हैं कि she is better than her, वो उससे ज़्यादा अच्छा है, तो बेटर कंपैरेटिव हुआ, देन लगाए तो कंपैरेटिव के साथ देन लगता है, तो यहाँ मच कैसे हो जाएगा, यहाँ तो मोर करना पड़ेगा मच को, तो इस मच को क्या करना पड़ेगा, more. Next, the most talented of these three boys are my friend son. मतलब अब देखिए ये मोस्ट क्या है हमारा, ये जो मोस्ट है हमारा सुपरलेटिव डिग्री, और जब सुपरलेटिव डिग्री है तो ये क्या आया, द आया, द मोस्ट टैलेंटेड, क्योंकि सुपरलेटिव डिग्री के पहले द आता है, वो तो पहले भी बताया। तो द मोस्ट टैलेंटेड यानी बहुत ज़्यादा ही talented of these three boys, मतलब ये तीनों में से जो, तीनों में से जो एक लड़का है जो बहुत ही इंटेलिजेंट है, टैलेंटेड है, यहाँ लिखा है वो ऑफ दिस. अब ये जो दिस है अभी बताए थे इसके पहले कि दिस के बाद प्लूरल आता है, ये दिस, अगर ये दिस होता तो आगे सिंगुलर होता, लेकिन ये दिस है। अच्छा याद कैसे रखेंगे कौन सिंगुलर कौन प्लूरल? आप अगर देखेंगे इसमें कोई भी वर्ड रिपीट हो रहा है, नहीं, सब सिंगल सिंगल है, और जब सिंग-, सब सिंगल सिंगल है तो इसका मतलब वो सिंगुलर है। सवाल इसमें कोई रिपीट हो रहा है, हाँ हो रहा है ई, और जब एक से ज़्यादा कोई रिपीट हो गया तो वो प्लूरल हो जाता है, तो ये हमारा क्या हो गया, प्लूरल। तो द मोस्ट टैलेंटेड, बहुत ज़्यादा ही talented of these three boys, तो दीज हमारा प्लूरल है, तो आगे ये जो थ्री बॉयज़ नाउन है वो हमारा प्लूरल हो गया। The most talented of these three boys, ये तीनों बॉयज़ में से आर माई फ्रेंड सर, मेरे दोस्त का बेटा है। और फ्रेंड्स लगा हुआ एपोस्ट्रोफी ऐसे, इसका मतलब उसका की के है, अगर ऑफ होता तो इसका मतलब वो बताता कुछ वस्तु को बताता। तो यहाँ क्या कहना है उसका कि the most talented of these three boys, इन तीनों लड़कों में से जो सबसे ज़्यादा टैलेंटेड है वो मेरा दोस्त का बेटा है। तो तीनों में से एक ना मेरा बेटा है, मेरा दोस्त का बेटा है, बोल रहा है तीनों में से जो सबसे ज़्यादा टैलेंटेड है वो, वो है मेरा दोस्त का बेटा। तो तीनों में से जो सबसे ज़्यादा टैलेंटेड है वो, तो तीनों में से कोई एक टैलेंटेड है और कोई एक टैलेंटेड है, इसका मतलब कि उसके लिए तो हमको सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करना चाहिए। लेकिन अगर यहाँ देखें तो यहाँ तो प्लूरल वर्ब का प्रयोग, क्योंकि ऐसा लगता है तभी तो वो सिंगुलर होता है, तो यहाँ करना पड़ेगा is. The most talented of these three boys is my friend son, मतलब तीनों लड़कों में से एक जो टैलेंटेड है वो मेरा दोस्त है, तो एक है तो सिंगुलर होगा ना। Next, as soon the gun shoot was heard, gun shoot होता है ना, ढिचका ढिचका, तो जैसे ही गन शूट हुआ, पीपुल लोग जैसे ही सुने, रैन माय फ्रेंड सन, तो क्या हुए, मेरे दोस्त के बेटे सब क्या हुए, भागने लगे। तो या तो यहाँ, ये, तो यहाँ गलती क्या है, यहाँ एज सुन एज होता है, क्या होता है यहाँ पे, एज सुन। हम लोग कभी भी पढ़े हैं तो हमेशा से देखे हैं कि एज सुन एज होना चाहिए, क्या होना चाहिए, एज सुन एज। लेकिन अगर यहाँ देखें तो एज सुन एज लिखा ही नहीं है, एज सुन एज क्या है, लिखा ही नहीं है।
तो यहाँ से देखें कि एज सुन एज यहाँ होना चाहिए, क्योंकि एज सुन एज का मतलब तो है ज्यों ही सुने त्यों ही वो भाग गए, ऐसा होता है। तो हमेशा हम लोग जो प्रयोग करते हैं वो होता है एज सुन एज। क्या होता है? एज सुन एज, ऐसा होता है, हमेशा यही प्रयोग होता है। तो यहाँ देखिए एज तो छूट गया है, तो पहला नंबर हमारा क्या हो गया, गलत हो गया, ये पहला ही गलत हो गया, एज सुन एज होगा। जैसे ही गन शूट हुआ, वाज हियर्ड, जैसे ही गन शूट हुआ ना उसको जैसे सुना गया, तो सेंटेंस क्या है, वाज हियर्ड, यानी पास्ट में। और जब पास्ट में तो आगे लिखे पीपुल रैन, और रैन जो है वो वर्ब का दूसरा फॉर्म है, ये भी पास्ट में है, मतलब ये पास्ट में है, ये भी पास्ट में है, मतलब अभी तक क्या हुआ, सही है। अब पीपुल रैन, पीपुल भागे। अब यहाँ थोड़ा सा, यहाँ थोड़ा सा मिस्टेक से, गलती से मतलब टाइप हो गया है, ये my friend सन नहीं होगा, ठीक है, ये my friend सन नहीं होगा, यहाँ पर हो जाएगा आउट इन पैनिक। आप ऐसा कर लें इसको आउट इन पैनिक, ऐसा। As soon as the gun shoot was heard, जैसे ही गोली चलने की आवाज़ आई, people ran out in panic, मतलब रैन आउट इन पैनिक मतलब परेशान होकर के इधर उधर क्या हुए, भागने लगे, ठीक है, रैन आउट मतलब इधर उधर क्या लगे, दौड़ने लगे। तो ये my friend सन नहीं होगा, ये मिस्टेक से टाइप हो गया, यहाँ होगा आउट इन पैनिक, ठीक। तो यहाँ क्या होगा answer, as soon as. Next आप यहाँ कर लें, my friend सन की जगह करें out in panic, ran tenth number में। अब अगर आप थोड़ा सा ध्यान से अगर पहले वाले वीडियो में एक, एक नंबर क्वेश्चन या दो नंबर क्वेश्चन देखे होंगे तो उसमें एक रूल बताए थे, से वो रूल यहाँ लगेगा। If you have remained calm, अगर आप चुपचाप रहें तो you could save the situation, तो आप सिचुएशन को क्या कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं। हम एक वर्ड बताए थे कि इफ़ जो है वो कंडीशनल वाक्य होता है, और लास्ट का जो वर्ड था वो था इफ़ के साथ अगर हैड लगा हो तो आगे जो लग जाता है वो होता है या तो वुड हैव, या तो वुड हैव, या फिर होता है कुड हैव, या तो वुड हैव या तो कुड हैव, हैव होता है। तो या तो वुड हैव या तो कुड हैव. तो लेकिन यहाँ अगर देख रहे हैं कि if you have remained calm, तो सबसे पहले अगर देखें कि यहाँ लिखा है इफ, यहाँ तक सही है, यू ये भी सही है, यू हमारा क्या है, प्लूरल, प्लूरल है ना तुम लोग, तो प्लूरल के लिए वर्ब भी हमारा क्या है, प्लूरल है, वर्ब भी क्या है, प्लूरल। और जब वर्ब प्लूरल तो हम समझे कि अरे साला ये तो सही है यार, क्योंकि you plural है तो हैव भी प्लूरल है, कोई बात नहीं, आगे देख लेते हैं। अब रिमेन्ड, अब सोचेंगे साला हैव तो हमारा एच के साथ वर्ब का तीसरा फॉर्म है, तो ये वर्ब का तीसरा फॉर्म भी है, यहाँ भी सही है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे काम, बने रहो शांत, काम मतलब शांत होता है। You could saved, अब कुड के साथ वर्ब का तीसरा फॉर्म है, you could saved, थोड़ा सा you could save नहीं, you could have, यहाँ हैव छूट गया है, यहाँ हैव हुआ, दो तो गलती नहीं हो सकता ना, यहाँ हैव हुआ, you could have saved the situation. तो यहाँ लिखा हुआ है you could have, हम बोले कि अभी एक अगर हो कि इफ के साथ अगर हैड होता है तो आगे में क्या होता है, या तो वुड हैव या तो वुड हैव या तो फिर कुड हैव, ऐसा। तो यहाँ पे कुड और हैव लिखा हुआ है तो इसका मतलब आगे तो हैड आना चाहिए, लेकिन यहाँ क्या है, ये तो प्रेजेंट है। ऐसे भी देखेंगे ना तो ये कुड हमारा पास्ट का है, तो फिर यहाँ प्रेजेंट क्या है, का है, इसको भी पास्ट करना पड़ेगा, तो इस वुड को क्या करना पड़ेगा, हैड करना पड़ेगा। तो if you had remained calm you could save the situation. तो ये था दसों का दसों मेरा एरर, और सब प्रीवियस ईयर का था। उम्मीद करते थोड़ा लिखने में हमेशा मतलब थोड़ा लिखने में क्या बोलते हैं कि ये मतलब ओरी बोरी गिजिर बिजिर लिखा रहा होगा, क्योंकि अभी अच्छा से मेरे पास पेन है नहीं, है ना। तो उम्मीद करते हैं कि ये दसों वर्ड मतलब एरर जो है आपको अच्छा लगा होगा और सब प्रीवियस ईयर का था। अगर ठीक लगा तो आप हमारे साथ कंटिन्यू रहें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।